सब्सक्राइब करें जेके डिस इंफो यूटूब चैनल को और बेल आइकन को दबाईए डिटी एज के रेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो दोस्तो आपने भी कभी भुद्काल में इंडेपेंडन टीवी का बॉक्स लिया होगा तो अभी दोस्तो वो बॉक्स आपके गर पर एकदम डिब्बे के तरफ पड़ा होगा तो इस बॉक्स को आप डिडी फिडी की तरफ कैसे यूज़ कर सकते हैं उसी टॉपिक पर बात करेंगे आज के इस वीडियो में तो वीडियो पर बने रही है तो जिया दोस्तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास इंडेपेंडेंट टीवी का एक बॉक्स है जो कि कुछ इस तरह का इंडेपेंडेंट के बॉक्स मिलते थे तो सबसे प्यादा दोस्तो इस बॉक्स को आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पर इसको फाइंड करना है इसकी पोग्रामिंग वाले IC को और दोस्तो उसके बाद इसकी IC को पोग्रामिंग करके आप इस बॉक्स को फ्री डिस की दरब बिल्कुल यूज कर पाएंगे तो यहाँ पर मेरे पास दोस्तो काफी सारे इंडेपेंडेंट के बॉक्स के डिब भी मेरे पास आये थे जो की सॉफ्ट्वेर करने के लिए तो यहाँ पर से मैं आपको कम्प्लिट स्टेफ बाइ स्टेफ दिखा रूगा सबसे पहले अगर हम इस बॉक्स को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडेपेंडेंट टीवी का लोगो और यहाँ पर से लोडिंग के बाद ज्यादा कुछ हमें यहाँ पर से ऑप्शन बिलते नहीं है कियानि कि यहाँ पर अगर हम बात करें तो शुरूग अगर हम शुरुवात में देखें तो यहाँ पर चैनल स्केन होने की कोशिश करता है यहाँ पर टीपी वगेर सर्चिंग करता है लेकिन होता कुछ भी नहीं है यहाँ पर कोई भी चैनल नहीं चलता है इस वक्त ठीक है तो अगर आपके पास भी ऐसा कोई box पड़ा है और चाहते हैं कि इसको हम DDFIDES की तरह यूज करें तो कैसे करना है वो ही मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो सबसे पहले यहां पर मैंने आपको box दिखा दिया जो की original independent tv का box अभी जिस हालत में यहां पर पड़ा है तो आपके पास भी same इसी position में हो सकता है ठीक है या फिर हो सकता है कि इसके अंदर channel एड हो लेकिन channel कोई भी चलता ना हो या फिर कोई और दिक्कत हो सकती है ठीक है तो यहां पर कोई और option भी नहीं है कि हम यहां पर से blind scan कर ले या फिर कोई setting कर ले जिससे आराम से यह चल जाए तो यहां पर दोस्तो तरीका क्या है वह मैं आपको बताओंगा और थोड़ा सा मुश्किल है अगर आप खुद नहीं कर सकते है तो आप किसी technician के बास कर सकते है या फिर आप हमारे पास भी बेज सकते है तो सबसे पहले दोस्तों हमें यहां पर जो main काम करना है इसकी ic को programming कर सकते है इस usb programmer से दोस्तों आप mobile से भी कर सकते है अगर आपके पास pc laptop है तो आप इससे भी कर पाएंगे तो सबसे पहले हम यहां पर से इस ic को hot air gun से निकाल लेते हैं और इससे दोस्तों आप carefully निकाले क्योंकि अगर side में कोई old part damage होगे तो फिर आपका box जो है वो चलना मु है तो आइसी गो निकालने के बाद दोस्तों आपको इस ic को programming करने के लिए programmer के साथ कनेक्ट करना है और programmer के साथ connect करने के लिए आप ch programmer के देशिंटे वाला जो चिप्दे आता है उससे कर सकते हो या फिर आप ch programmer के ऊपर ic को to solar करके वी कर सकते हो ठीक है तो यहां पर मैं दोस तो इस तरह से आपकी IC जो है वो फीट रहेगी यहाँ पर IC में दोस्तों एक कोने पर एक round circle होगा वो circle आपको red वाली तार के साथ चोड़ना है ठीक है उसके बाद आपका programmer PC या फिर लेप्टोप में इस तरह इंसर्ट करना है अगर आप mobile में करना चाहते हैं उसकी भी एक वी करना है और यह software आपको description में मिल जाएगा open करने के बाद यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान से काम करें क्योंकि सबसे पहले दोस्तों आपको IC करने के लिए यहाँ पर आपको दोस्तो 16 MB सिलेक करना होगा चोंकि independent box की जो IC है दोस्तो 16 MB के है 16 MB सिलेक करने के बाद आपको read button पर यहाँ पर से click करना है तो यहाँ पर जैसे आप read करेंगे तो आप यहाँ पर देख सेकते हैं नीचे यहाँ पर जो है आपकी IC है वो read 4 है यानि कि जो IC के अंदर जो भी software होगा वो पूरा आपको यहाँ पर से दिखाएगा ठीक है तो तब तक आप यहाँ पर से wait करना है आपको कुछ और करने के ज़रूरत नहीं है तो काफी सारे friends दोस्तों मुझे बोल रहे थे कि वाया आप हमे step by step दिखाया है कि हम programmer से किस तरह से independent TV box को free dish वाला बना सके वैसे कुछ मेरे खास friend भी थे वो भी थोड़ा सा इसके अंदर नहीं कर पाया थे सही से तो वो भी मुझे बोल रहे थे तो मैंने आज एक वीडियो बनाया है तो थोड़ा वीडियो लंबा हो जाएगा लेकिन step by step में complete process आपको दिखा रहे था उसके अंदर ही free dish वाले सारे चैनल चला कर भी दिखाओंगा तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा time लगेगा क्योंकि पूरी IC है 16 MB की तो read होने में थोड़ा सा time लगेगा तो यहाँ पर वीडियो को मैं थोड़ा सा skip कर देता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ वर 95% तक हम पहुँच चुके हैं और जैसे आपकी दोस्तों पूरी 100% IC read हो जाएं तब आपको दोस्तों जो सबसे बेला काम करना है आप यहाँ पर से अपनी जो original dumb file है उसे save कर लिए ठीक है तो save button पर क्लिक करें desktop पर मैं यहाँ पर से save कर लेता हूँ जिस भी नाम से आपको इसे save करना है वहाँ पर अपना नाम लिख दीजिए तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ original independent.bin ठीक है तो यह मैं यहाँ पर से नाम लिख दिया है और अब यहाँ पर से हम इसे save कर लेंगे save करने के बाद दोस्तों आपका जो original dumb file है अब आपके desktop पर आ गया है आप यहाँ पर देख सकते है property में यह पूरा 16 MB का है क्योंकि अगर आगे जाके अगर कोई software सही नहीं हुआ वापस पूरा ना यह software करना चाहे तो इससे कर सकते है उसके बाद दोस्तों आपको जो एक next step ह वो करना है अब सारे IC को erase कर देना है यानि कि इस IC को पूरी blank खाली कर देना है ठीक है तो अब यहाँ पर erase पर आपको क्लिक करना है और erase में जयजा time नहीं लगेगा आप देख सकते हैं यहाँ पर erase के जो process हो थोड़ा सा speedly होगा और erase होने के बाद आपको यहाँ पर फिर से एक बार programmer से software करना होगा तो वो यहाँ पर से आपको ध्यान से देखना है क्योंकि basically यहाँ पर मुझे अभी तक दो type के यहाँ पर board मिले है तो Sam जो software है वो नहीं होगा यहाँ पर से हमारा जो पूरा जो IC है वो empty हो चुका है उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर से blank check भी ए जीए और confirm कर लिजी कि आपकी IC खाली है उसके बाद दोस्तों description में आपको एक link मिले जीए वहाँ पर से आपको अमारी website पर जाना होगा और website में जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर से how to convert independent to free to air satellite receiver इस post पर आप चले जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों अगर आप जा आएंगे तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा update कर दूँगा और यहाँ पर आप download में काफी सा reference को दिक्कत आ रहे थी तो इस तरह से आप download कर सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा wait करना है उसके बाद यहाँ पर आपको get link पर click करना है अगर add wait कुछ आ जाए तो उसे आपको close कर देना ह ठीक है उसके बाद यहाँ पर आपके सामने get link का option आएगा get link पर आप जैसे ही click करेंगे आपके सामने download link आ जाएगी तो अब दूस्तों आप यहाँ पर से आराम से इस software को download कर सकते हैं तो यहाँ पर description में मैं दूस्तों आपको एक link दे रहा हूँ वहाँ पर दो type के software है जो क होने के बाद आपको इस software को जहां आपने है जिस ic को blank कर दिया है खाली किया है वहाँ पर यह वाला software को आपको programmer से programming करना होगा तो थोड़ा सा यहाँ पर वेट करते हैं क्योंकि internet speed जो है वो थोड़ी कम है ठीक है तो यहाँ पर हमारा software जो है वो download हो गया है अब आप फिर से प्रोग्रामर में जाए और वहाँ पर से दोस्तों आपको open में जाए ओपन में जाने के बाद जहां पर भी आपका software डाउनलोड है वहाँ पर से file path select कर लिए मेरा जो software है download वाला folder में download हुआ है तो यहाँ पर से मैं find कर लेता हूं यह है download और यहाँ पर से मैं date wise select कर लेता हू तो जैसे यहाँ पर में date wise करता हूं आप देख सकते हैं यहाँ पर independent tv free channel ok jkdsinfo.bin तो यह वाला software आपको यहाँ पर से click करके open कर लेना है open करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर यह software है फिर से write करना होगा write chip आप यहाँ पर click करेंगे तो फिर से आपका software है IC के अंदर programming हो हो जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो है उलबबक 15 से 16 मिनिट लग सकता है तो यहाँ पर अभी मेरे पास आप देख सकते हैं तीन बारा बजे है अभी ठीक है तो थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों टाइम लेगा क्योंकि 16 MB का software है तो थोड़ा सा टाइम तो यहाँ पी एम तो लबबक यहाँ पर से 12 मिनिट 15 मिनिट जितना टाइम हो गया है ठीक है तो अभी भी दोस्तों यहाँ पर हमारा 60 परसंट टक ही हुआ है डेखते हैं अभी कितना टाइम लेता है तो फाइनल दोस्तों हमारा जो सौफ्टेर है complete हो गया है 100 परसन ठीक है तो लबब यहां पर से मुझे 12 मिनित इतना टायम लगा है और हमारा Software जो है complete हो गया है ठिक्ळशाए तो अब दस्तो उसके बाद आपको एक बार यहां पर से verifyवी कर लेना है software को verify पर यहां पर उग्शाप करना है और लाश्ट में जाकर आपका जो software है वो verify नहीं होता है तो आपका software गलत है लेकिन अगर आपके पास यहां पर से चीप एन वफर इस सेम लिखके आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि आपका जो software है एकदम सही तरीके से हो गया है ठीक है तो अब आपको IC को वापस board पे लगा देना है एकदम सही से इस IC को लगा देना है जैसे थी पहले वैसे ही आपको इसे यहां पर लगा देना है और उसके बाद दोस्तो आप इस box को on करके देखते है कि यहां पर अब हमें क्या मिलता है ठीक है तो सबसे पहले दोस्तों आप यहां पर देख सकते है independent TV का लोगो और उसके बाद थोड़ा सा लोडिंग होगा और जो अमारा पहले यहां पर कुछ नहीं था यानि कोई भी प्रोग्राम भी नहीं था और कोई भी चैनल नहीं चल रहा था तो उस जगह पर दोस्तों आप हम देखेंगे कि हमें यहां पर क्या रिजल्ट मिलता है तो फा आरे चैनल एड हो जाएंगे ठीक है तो यहां पर दोस्तों में ने अभी 11479500 वर्टिकल एटीपिस को स्केन किया है तो कि यहां पर स्वानीपल वाली जो टीपी है स्वानीपल वगेरे चैनल आते थे वह यहां पर नहीं थे यह तो यहां पर आप देख सकते हैं अठारा ट झाल